नमस्कार दोस्तों दोस्तों आज की वीडियो में मैं पूरे साल भर बिना मेहनत के खिलने वाले फूलों के पौधों के बारे में बताने वाली हूँ। दोस्तों हर किसी को अपने घर और गार्डन में फूल के पौधे लगाना बहुत ही पसंद होता है, लेकिन ज़्यादातर जो फूल वाले पौधे हैं वो मौसम के अनुकूल होते हैं और मौसम बदलते ही वे सूखने या मरने लगते हैं। जैसे अभी जैसे गर्मी गई है तो गर्मी के फ्लावर प्लांट्स अलग थे जो कि अब बिल्कुल ख़त्म हो गए हैं, और अब जैसे सर्दी आने वाली है तो सर्दियों के फ्लावर प्लांट्स अलग आएंगे, वो सिर्फ सर्दियों में ही खिलेंगे, सर्दियों में उसके फूल आएंगे। लेकिन आज की वीडियो में मैं कुछ ऐसे परमानेंट फ्लावरिंग प्लांट के बारे में बात करूंगी जो साल तीन साल के तीन सौ पैंसठ दिन आपके घर और गार्डन को महकाते रहेंगे, फूलों से वो आपके घर और गार्डन को हमेशा भरे रखेंगे। दोस्तों ये जो प्लांट है ये अक्टूबर के महीने में भी बहुत ही आसानी से ग्रो कर जाते हैं। वो ऐसे पौधे हैं जो हर मौसम में हरे भरे रहते हैं और फूल भी साल भर देते रहते हैं। ये पौधे आपके घर गार्डन को बेहद ही सुंदर बनाएंगे और आपके घर को भी फ्रेश रखेंगे दोस्तों, और उन पौधों को ज़्यादा देखभाल की ज़रूरत भी नहीं पड़ती। तो ऐसे ही फ्लावरिंग प्लांट के बारे में मैं आज की वीडियो में बताने वाली हूँ जो कि साल भर आपके फूल गार्डन को हरा भरा रखेंगे और फूलों से भरा रखेंगे। दोस्तों बात करते हैं अपराजिता के पौधे की। सबसे पहले अपराजिता का बेल या विष्णुकांता का पौधा साल भर हरा भरा रहने वाला है और ये तेज़ी से बढ़ने वाला पौधा है। यह पौधा बीज से आप आसानी से इसको ग्रो कर सकते हैं। आप इसे गमले में, ज़मीन में, दोनों जगह लगा सकते हैं। आप इसको अगर गमले में लगा रहे हैं तो 10 या 12 इंच के गमले में लगाए तो कि क्योंकि ये बेलनुमा प्लांट है और इसको फैलने में जगह चाहिए, इसकी जो जड़ है वो ज़्यादा नीचे नीचे फैलती रहती है और उसको स्पेस चाहिए फैलने के लिए। आप इसको किसी भी आकार में उसको बना सकते हैं, बूसी भी बना सकते हैं, बेल वाला भी बना सकते हैं, या फिर उसकी टोपियारी जैसे बनाते हैं, जैसे मैंने सर्कल में इसको बनाया हुआ है। किसी भी शेप में आप इसको दे सकते हैं। बड़ा ही सुंदर, बड़ा ही प्यारा प्लांट है, दो रंगों में ही आता है, पर्पल और वाइट। बड़ा ही सुंदर पौधा है और भगवान को बड़ा ही, भगवान विष्णु का बड़ा ही प्रिय पौधा है। तो इसको आप ज़रूर से ज़रूर अपने गार्डन में ऐड करें। उसके बाद करते हैं सदाबहार मतलब विंका। मेरे पास दोनों वैरायटी हाइब्रिड विंका और सदाबहार भी। जैसा कि इसके नाम से ही आप देख रहे हैं कि सदाबहार मतलब सदा इसमें फूल आते रहते हैं और कटिंग से बहुत ही आसानी से ये ग्रो हो जाता है दोस्तों। इस अभी मैंने कम से कम अपने गार्डन में पता नहीं कितनी इसकी कटिंग ऐड की है। अभी मैंने हाल फिलहाल में ये डीआईवाई बनाया था और उसमें ये छोटी सी कटिंग चार से पाँच दिन पहले छोटी सी कटिंग लगाई थी। कितनी अच्छे से ये ग्रो हो रही है, बहुत सारे रंगों में आता है ये, बैंगनी, पर्पल, नीला, पीला, हर तरह के मतलब बहुत सारे रंगों में आता है और कई रंग है मेरे गार्डन में। बड़े ही सुंदर फ्लावरिंग होती रहती है, साल भर इसमें फूल आते रहते हैं। आप किसी भी मौसम में इसको लगाएं। और सबसे बड़ी बात दोस्तों ये कि इसको पानी की ज़रूरत बहुत कम होती है, कम देखभाल में बहुत ही अच्छे फूल आते रहते हैं साल भर। तो इसको भी आप अपने गार्डन में ज़रूर से ऐड करें। उसके बाद करते हैं गुड़हल की बात दोस्तों। गुड़हल भी बहुत ही साल भर फूल देने वाला बड़ा ही सुंदर पौधा है, पूरे साल भर इसमें फूल आते रहते हैं, कई वैरायटी में आता है।
रंगों की अगर मैं बात करूँ तो इसमें भी बहुत सारे रंगों में फूल आते हैं, जैसे सफ़ेद, पीले, लाल, गुलाबी, कई वैरायटी में जैसे ये आता है और साल भर फूल इसमें आते रहते हैं, घर की सुंदरता बढ़ाता है। इस पौधे को आप कटिंग की मदद से आराम से लगा सकते हैं, मतलब कटिंग इतनी आसानी से लग जाती है इसकी। छोटी सी टहनी आप इसको काटो, हाई जो थोड़ी सी मैच्योर टहनी हो, ब्रांच हो, वो आपको काट के और सिर्फ एलोवेरा जेल में आपको थोड़ा सा इसको डिप करके आप किसी भी गमले में या ज़मीन में लगा सकते हैं। आसानी से इसकी कटिंग आराम ग्रो हो जाती है। और मेरे जो गार्डन में है वो दो तीन वैरायटी के जो है गुड़हल है, ये जैसे डबल पेटल में है, बड़ा ही सुंदर प्लांट है, ज़मीन में लगा हुआ पौधा है ये और इसकी ग्रोथ इतनी ज़्यादा हो रखी दोस्तों, बहुत ज़्यादा, तो इसको ज़रूर से ऐड करें। उसके बाद करते हैं एलमांडा, यह भी बहुत ही खूबसूरत पौधा है। इस पौधे को पूरे साल भर यह फ्लावरिंग होती रहती है। यह पौधा किसी भी मिट्टी में ग्रो हो जाता है, इसे धूप और पानी की ज़्यादा ज़रूरत नहीं होती। इसमें भी पीले, गुलाबी और ऑरेंज कलर के खूबसूरत फूल आते हैं जो कि गार्डन की खूबसूरती बढ़ा देते हैं। दोस्तों ये जो मेरा पौधा है ये मैं अभी नर्सरी से लेके आई थी, छोटा सा प्लांट लेके आई थी, लेकिन आप देख सकते हैं कितनी जल्दी इसकी ग्रोथ हो गई है, बहुत ही फास्ट इसकी ग्रोथ हो गई है। छोटे से मतलब बेकार सा डब्बा पड़ा हुआ था प्लास्टिक का मेरा पास, उसमें मैंने इसको ग्रो किया हुआ है और आप देख सकते हैं इसकी ग्रोथ कितनी ज़बरदस्त हो रखी है। पूरे साल भर ये फ्लावरिंग करता रहता है। तो इसको भी आप अपने गार्डन में इस टाइम ज़रूर से ज़रूर ऐड करें, पूरे साल भर आपको महकाता रहेगा आपके गार्डन को। उसके उसके बाद दोस्तों नेक्स्ट जो प्लांट आता है वो बोगनविलिया है। ये जो प्लांट है ये मैंने कटिंग से ग्रो किया हुआ है। मैंने अभी बारिश में मतलब एक से डेढ़ महीने पहले इसकी कटिंग लगाई थी और इसकी ग्रोथ आप देख सकते हैं, मतलब एक से डेढ़ महीने मैं आपकी कटिंग भी मैं आपको दिखाऊंगी किस तरह से मैंने इसको इसकी कटिंग ग्रो की है, आगे मैं शेयर करने वाली हूँ दोस्तों। और कट मेरे क्योंकि मेरे गार्डन में बोगनविलिया नहीं था और कटिंग से ही मैं आस पड़ोस में से कटिंग लेके आई थी और दो तीन कलर की कटिंग लेके आई थी। जैसे ये कटिंग मैं आपको दिखा रही हूँ, दो ये छः से सात कटिंग मैंने लगाई थी जो कि तीन ग्रो हुई है, जो कि तीन से चार वो ख़राब हो गई दोस्तों। तो कटिंग के मामले में आप जब भी कटिंग लगाएं तो ज़्यादा करके ही कटिंग लगाएं, तो क्योंकि कुछ कटिंग्स वो ख़राब हो जाती है, कुछ ग्रो हो जाती है। तो मैं तो सिंपल तरीके से बिल्कुल कुछ नहीं लगाया मैंने और एक ही गमले में मैंने चार कटिंग लगा दी हैं। तो हर इसमें डबल पेटल में भी है और येलो, पिंक और जो मजेंटा कलर में आता है, तीन रंगों में मैंने इसमें लगाया है, जिसमें से तीन कटिंग मेरी ग्रो हुई है। इसको भी आप अपने गार्डन में ज़रूर से ज़रूर ऐड करें, पूरे साल भर आपके गार्डन को, घर को महकाता रहेगा। उसके बाद दोस्तों मैक्सिमम पिटूनिया आता है। यह जो प्लांट है बड़ा ही प्यारा प्लांट है। गर्मी के सीज़न में वैसे तो लगता है कम देखभाल की इसमें ज़रूरत पड़ती है, इसमें साल भर फूल आते रहते हैं, तो इसको भी आप अपने गार्डन में ज़रूर से ज़रूर ऐड करें दोस्तों। उसके बाद मीराबिल जलपा है, बड़ा ही प्यारा पौधा है, बहुत सारे रंगों में आता है। इसको फोर ओ क्लॉक के नाम से भी जाना जाता है। इस पौधे को साल भर फूल खिलते रहते हैं। इन पौधों इस खिलने वाले का समय शाम का वक्त, शाम के समय ये जो फूल है इसमें आते हैं, आपके घर को महकाता रहेगा पूरे साल भर।
तो दोस्तों ये थे कुछ ऐसे फ्लावरिंग प्लांट जो इस टाइम पर आप लगा सकते हैं, साल भर आपके घर और गार्डन को महकाते रहेंगे। तो इन प्लांटों को ज़रूर से ऐड करें दोस्तों। मेरे टिकोन, टिकोमा में आप देख सकते हैं कितनी ज़्यादा फ्लावरिंग है, मतलब पत्ते कम है, इसमें फूल इतने ज़्यादा आए हुए हैं। बड़ा, कितना बड़ा ही प्यारा पौधा है। तो सर्दी के मौसम में ये जो प्लांट है थोड़ा सा फूल फ्लावरिंग कम कर देता है, लेकिन जो सो मैंने आपको बताया कि जो प्लांट मैंने बताए वो पूरे साल भर, साल के तीन सौ पैंसठ दिन आपके घर को, गार्डन को महकाते रहेंगे दोस्तों। तो कैसी लगी मेरी जानकारी, पसंद आई तो लाइक कर दीजिए, मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।